हेलो बच्चों, आज हम आपको बिना मात्रा वाले शब्द, दो अक्षर के शब्द लिखना सीखें। कैसे लिखना है, जैसे हम आसानी से आपको बताएँगे। आपको जैसे आ से ज्ञा तक तो याद ही होगा, तो उसके वैसे हम दो अक्षर शब्द कैसे लिखा सकते हैं अच्छे से। जैसे का बनाएँगे, का प्लस बा, का प्लस बा। तो हम कैसे ये लिखेंगे, दोनों मिला के बराबर करें, का बा। तो हम क्या पढ़ेंगे, का बा। तो हम दोनों को साथ में मिलाएँगे, कैसे पढ़ेंगे, का वो, का वो। दूसरा क्या है, दूसरा या प्लस सा बराबर या सा। तो हम इसको दोनों मिलाएँगे, कैसे पढ़ेंगे, या सो। बा प्लस ला बराबर दोनों मिला के क्या करेंगे, बा ला वल। छा प्लस ला, दोनों बराबर किया, छा ला, छा ला, छा लो। टा प्लस बा, टा व, टावो। घा प्लस रा, घ र, घ र। था प्लस पा, था पा, थाप। गा प्लस ता, ग तो। पा प्लस गा बराबर पा गो। या प्लस मा बराबर या मो। का प्लस पा बराबर का पो।
ओ प्लस सा बराबर उ स। अब कैसे पढ़ना है इसको? जैसे अक्षर की पहचान तो है इसमें, ये का बना, ये बा बना, ये या बना, ये सा बना, तो हम इसको जैसे का प्लस बा, इसको दोनों मिला के हम क्या पढ़ेंगे, दोनों को साथ में लिख के फिर इसको का बा का बो, दोनों को मिला या सा या सो, बा ला मिला के क्या पढ़ेंगे, बा ला बालो, छा लो छालो, टा बा टाबो, घा रा घारो, था पा थापो, गा ता गातो, पा गा पागो, या म यामो, का पा कापो, उ स उस। इस तरह से हम लिख सकते हैं दो अक्षर के शब्द और पढ़ भी सकते हैं। इसी तरह से याद करना है और लिखना सीखे। Thank you.